Fiber tape internal bracing OPD में सबसे फेवरेट सवाल पेशेंट्स का। सो, चलिए आज समझते हैं ये एग्जैक्टली होता क्या है, इसके advantages क्या है, कौन से पेशेंट में इसको यूज करते हैं। ये सब सवालों के जवाब के लिए आज हमारे साथ मौजूद है विदित, जिनके राइट नी में एसीएल टेयर है और इनको जानना है fiber tape internal bracing के बारे में। Yes Vidit.
So sir what is internal bracing?
Okay, so सबसे पहले ब्रेस ऐसे डिवाइस को बोलते हैं जो कि आपका कोई बोन हो कि कोई जॉइंट हो उसको सपोर्ट करता है या प्रोटेक्ट करता है। आप सबने देखा होगा कि रूटीनली हम नी ब्रेस यूज करते हैं, या तो कोई नी इंजरी के बाद आपको कोई देता है या इवन एसीएल रिकंस्ट्रक्शन के बाद आपको नी ब्रेस दिया जाता है। सो, ये नी ब्रेस को हम एक्सटर्नल ब्रेस बोलते हैं। एक्सटर्नल का मतलब कि वो हम बाहर से पहनते हैं। ठीक इसी तरह रिसर्चर्स ने Internal Bracing इंट्रोड्यूस किया है, जिसमें आपके एसीएल लिगामेंट का रिकंस्ट्रक्शन होता है तो उसके साथ एडिशनली एक ब्रेस डालते हैं जो आपके लिगामेंट को प्रोटेक्ट करता है, सपोर्ट करता है और हीलिंग में मदद भी करता है। सो, इसे हम बोलते हैं Internal Bracing.
Um, तो Internal Bracing कौन से Material से करते हैं?
सो Internal Bracing हम Fibertape नाम के Material से करते हैं, जो कि एक ultra high molecular weight polyethylene होता है। ये काफी मजबूत Material होता है और ये Material आपके ACL surgery में आपके नए लिगामेंट के साथ जोड़ा जाता है। ये आपके लिगामेंट को सपोर्ट करता है, प्रोटेक्ट करता है और इनिशियल फेज में हीलिंग में मदद भी करता है।
तो सर इसके फ़ायदे क्या है?
Fiber tape internal bracing के बहुत सारे फायदे हैं, कुछ फायदे मुझे आपको समझाने हैं। तो number one, fiber tape internal bracing आपके नए एसीएल लिगामेंट को मजबूती देता है। नंबर सेकेंड, Internal Bracing के कारण आपका जो रीटेयर यानी कि एसीएल दोबारा फटने के चांसेस है वो बहुत कम हो जाते हैं। तीसरा फायदा, Fibertape आपके घुटने में एक सीट बेल्ट का काम करता है। अब अगर जो मुझे समझाना है कि सीट बेल्ट क्या है, फॉर एग्जांपल आप कार में ड्राइव कर रहे हो और आपने सीट बेल्ट पहना है तो वो सीट बेल्ट आपको प्रोटेक्ट करता है और आगे इंजरी होने से रोकता है। ठीक उसी तरह Fiber tape internal bracing आपके घुटने में एसीएल लिगामेंट को प्रोटेक्ट भी करता है और आगे इंजरी होने से रोकता भी है। और सबसे आखिरी फायदा यह है कि Fibertape आपके घुटने की रिकवरी और रिहैबिलिटेशन तेजी से करता है और रिटर्न टू स्पोर्ट्स बहुत ज्यादा क्विकली होता है।
तो सर ये Fibertape को फिक्स कैसे करते हैं?
सो Fibertape को हम थाईबोन और शिनबोन में फिक्स करते हैं। थाईबोन में ये आपके एंडो बटन के साथ ही अटैच होता है और शिनबोन में हम डिफरेंट इम्प्लांट्स यूज करते हैं इसको फिक्स करने के लिए, जैसे डी होल या स्विवलॉक है या एक बटन है। So friends, fibertape internal bracing के ये सारे फायदे थे और Fibertape न केवल एसीएल टेयर्स बल्कि आपके घुटने में अगर जो पीसीएल टेयर हुआ उसके रिपेयर और रिकंस्ट्रक्शन में भी यूज करते हैं। आपके घुटने का एमसीएल टेयर हुआ या एलसीएल टेयर हुआ उसके रिपेयर और ऑगमेंटेशन में भी हम Fibertape Internal Bracing का यूज करते हैं। आपका नी कैप या पटेला डिसलोकेशन में भी Fibertape यूज कर सकते हैं। लास्ट, आपका एंकल जॉइंट अगर जो बार बार ट्विस्ट होता है और आपका एंकल उतर जाता है, जिसे एटीएफएल लिगामेंट इंजरीज कहते हैं, उसमें भी हम Fibertape Internal Bracing से ट्रीटमेंट करते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर जो ये वीडियो यूजफुल एंड इंफॉर्मेटिव लगा हो तो हमारी चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपकी कोई और क्वेश्चंस या क्वेरी है Fibertape या Internal Bracing पे तो नीचे कमेंट में प्लीज शेयर कीजिएगा। Thank you.